Good morning students, how are you? Welcome to all of you in physics online class. बेटा हमने टेंथ भी चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है जिसका नेम है वेव। सो, आज हम इसी चैप्टर को कंटिन्यू रखेंगे। वेव चैप्टर में से हमने एक टॉपिक स्टार्ट किया था जिसका नेम है standing wave. ठीक है, standing wave को और कौन सी वेव बोला जाता है? स्टेशनरी वेव। तो जो स्टेशनरी वेव है हमारे पास, उसके हमने जो करेक्टरिस्टिक हैं वो डिस्कस कर लिए थे। ठीक है, अ, हमने इसकी जो फाइनल रिजल्ट है वो भी डिस्कस कर लिया था। हमारे पास फाइनल रिजल्ट क्या आ गया था? Y x t is equal to minus two r sine k x cos omega t. ठीक है, अब हमने नोड और एंटी नोड की पोजीशन को फाइंड करना है, तो हम वैल्यू पुट करेंगे। देखो बेटा, ये हमारे पास लेट सपोज स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग की हमारे पास टोटल लेंथ क्या है? एल। ठीक है, हमारे पास टू एंड है स्ट्रिंग के, ये स्टार्टिंग पॉइंट, ये वाला एंड पॉइंट। स्टार्टिंग पॉइंट में एक्स की लेंथ, एक्स किसके इक्वल है? जीरो के। एंड वाले पॉइंट में एक्स किसके इक्वल है? एल के, क्योंकि जो टोटल लेंथ है स्ट्रिंग की वो क्या है हमारे पास? एल। ठीक है, तो मैंने आपको नोड के बारे में बताया था, नोड कहाँ बनते हैं? यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? जीरो। तो नोड की ये वाली पोजीशन है। एंटी नोड कहाँ बनते हैं? जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है। देखो ध्यान से डायग्राम में, ये एंटी नोड की पोजीशन है। अब हमने कंडीशंस पुट करनी है इसमें, x is equal to zero, y is equal to zero. ध्यान से देखो डायग्राम को, जब हमारे पास x की वैल्यू जीरो है तो y की वैल्यू क्या है? जीरो, क्योंकि यहाँ पे क्या बन रहे हैं? नोड। नोड के केस में डिस्प्लेसमेंट कितना होता है? जीरो। ठीक है, सेकंड कंडीशन देखो, at the other end of the string x की वैल्यू क्या है? एल, तो y की वैल्यू क्या है? जीरो, क्योंकि चाहे स्ट्रिंग का इनिशियल पॉइंट हो चाहे स्ट्रिंग का एंड वाला पॉइंट हो, तो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट कितना आ रहा है? जीरो, क्योंकि दोनों केस में क्या बन रहे हैं? नोड। तो ये वाली बाउंड्री कंडीशन हम इसमें पुट करेंगे अब। ठीक है, तो हमने पुट कर दी ये वाली बाउंड्री कंडीशन। यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है? एल, y की वैल्यू कितनी है? जीरो। तो हमारे पास ये वाली इक्वेशन बन गई, हमारे पास फॉर्मूला बन गया sine k L is equal to zero. ठीक है, तो अब हमने इस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को सोल्व करना है। साइन के एल को हम साइन एन पाई के इक्वल भी लिख सकते हैं, क्योंकि अगर हम यहाँ पे एन की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो भी हमारे पास वैल्यू जीरो आएगी। ठीक है, एन की वैल्यू वन पुट करेंगे तो साइन पाई हो जाएगा, साइन पाई की वैल्यू क्या होती है? जीरो। अगर हम एन की वैल्यू टू पुट करेंगे तो साइन कितना हो जाएगा? टू पाई, तो साइन टू पाई की वैल्यू क्या होती है? जीरो। ठीक है, अब हमारे दोनों तरफ क्या है? लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो के एल किसके इक्वल आ गया? एन पाई के। के क्या है हमारे पास? प्रोपेगेशन कांस्टेंट। प्रोपेगेशन कांस्टेंट की हमारे पास वैल्यू क्या होती है? टू पाई अपॉन लैम्डा। तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? टू एल अपॉन एन।
ठीक है, यहाँ से हमने सोल्व कर लिया, पाई के साथ पाई कैंसिल हो गया, लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई टू एल अपॉन एन। ठीक है, N is equal to one two three corresponding to first second and third node. ठीक है, जब एन की वैल्यू वन पुट करेंगे फर्स्ट नोड आ जाएगा, टू पुट करेंगे सेकंड नोड आ जाएगा, थ्री पुट करेंगे थर्ड नोड आ जाएगा। नेक्स्ट क्या है बेटा इसमें डेरिवेशन में, first normal mode of vibration. ठीक है, तो हमारे पास वेवलेंथ का स्टैंडर्ड फॉर्मूला आ गया two L upon N. First normal mode of vibration के लिए फाइंड करना है हमने लैम्डा की value. String vibrate as a whole in one segment. First normal mode of vibration के केस में जो स्ट्रिंग है as a one segment vibrate करेगी, तो एन की वैल्यू क्या पुट करेंगे हम, वन। ठीक है, यहाँ पे हमने एन की वैल्यू क्या पुट कर दी, वन, तो लैम्डा वन की हमारे पास वैल्यू क्या आ गई, टू एल। ठीक है, तो एल की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, लैम्डा वन पॉइंट टू। देखो अब हमने फ्रिक्वेंसी फाइंड करनी है first normal mode of vibration के लिए, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, न्यू लैम्डा। फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होएगा, velocity upon lambda. First mode के लिए बात कर रहे हैं हम, इसलिए nu one is equal to V upon lambda one. But यहाँ पे हम जो वेलोसिटी है उसको सेम रखेंगे क्योंकि velocity of the wave does not change. ठीक है, तो न्यू वन की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, वेलोसिटी अपॉन टू एल। ठीक है, क्योंकि लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई थी हमारे पास, टू एल। ठीक है, अब देखो हमने एक जनरल, अ, स्टैंडर्ड फॉर्मूला ड्राइव किया था वेलोसिटी का, जो स्ट्रिंग में, मतलब कि जो वेव है स्ट्रिंग में प्रोड्यूस होती है उसकी वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है square root T upon M. अब हम क्या करेंगे, हमने फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला फाइंड करना है, यहाँ पे वेलोसिटी और एल की, वेलोसिटी की वैल्यू पुट कर देंगे। ठीक है, अब हमने यहाँ पे वेलोसिटी की वैल्यू पुट कर दी, वेलोसिटी की वैल्यू क्या है हमारे पास, square root T upon M. तो हमारे पास फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला आ गया। ठीक है, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला आ गया, इसको हम फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है जो first normal mode of vibration में प्रोड्यूस होती है। Then हम सेकंड केस डिस्कस करेंगे। सेकंड केस में क्या है, second normal mode of vibration. इसमें जो मतलब कि स्ट्रिंग है, string vibrate in two segment of equal length. जो स्ट्रिंग है टू सेगमेंट में वाइब्रेट करेगी। ठीक है, दोनों सेगमेंट की जो लेंथ है वो इक्वल होएगी। तो जो हमारे पास जनरल फॉर्मूला है लैम्डा का, हमने उसमें वैल्यू पुट कर देनी है। जनरल फॉर्मूला क्या है हमारे पास लैम्डा का, lambda is equal to L upon N. ठीक है, जैसे, अ, लैम्डा वन फाइंड करने के लिए हमने एन की वैल्यू को वन पुट किया था, लैम्डा टू फाइंड करने के लिए हम एन की वैल्यू को क्या पुट कर देंगे, टू। टू के साथ टू कैंसिल हो गया, तो लैम्डा टू की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, एल। अब हमने क्या फाइंड करना है, फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी को न्यू टू से रिप्रेजेंट करेंगे, this is equal to velocity upon lambda two. ठीक है, लैम्डा टू की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, एल। तो देखो जो न्यू टू है उसकी वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, वेलोसिटी अपॉन एल। इसको मैंने टू के साथ तो डिवाइड कर दिया, टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि जो न्यू वन की वैल्यू है वो क्या है, वेलोसिटी अपॉन टू एल। अब मैं इस, इस फैक्टर को क्या लिख सकती हूँ, न्यू वन लिख सकती हूँ, इसलिए न्यू टू का फॉर्मूला क्या आ गया, क्या आ गया मेरे पास, टू न्यू वन। ठीक है, तो वेवलेंथ का तो मेरे पास स्टैंडर्ड फॉर्मूला था टू एल अपॉन एन, तो अब हमारे पास किसका, फ्रिक्वेंसी का भी स्टैंडर्ड फॉर्मूला आ गया, nu N is equal to N nu one, ठीक है। नेक्स्ट है position of node. There are two node in first normal mode of vibration. जब first normal mode of vibration होएगा तो कितने नोड होएँगे, टू, ठीक है। जब second normal mode of vibration होएगा कितने नोड होएँगे, थ्री। इसका मतलब जब जब हम एक नॉर्मल मोड को इंक्रीज करते हैं हमारे पास नोड की वैल्यू क्या होती है, इंक्रीज। इसलिए nth normal mode of vibration में हमारे पास कितने नोड होंगे, N plus one node. Position of node, ठीक है, पोजीशन ऑफ नोड के लिए तो हमारे पास वैल्यू आ गई, मतलब कि पोजीशन ऑफ नोड, नोड कहाँ कहाँ पे फॉर्म्ड होते हैं, जीरो पे, एल अपॉन एन पे, टू एल अपॉन एन पे, थ्री एल अपॉन एन पे, up to N. Position of anti node, जैसे डायग्राम में मैंने बताया था, anti node are located in between the nodes. तो जो नो, एंटी नोड्स होते हैं टू नोड के बीच में लोकेटेड होते हैं, इसलिए जो एंटी नोड की पोजीशन आएगी वो टू नोड के बीच में होएगी ना, इसलिए हम इनके बीच में पॉइंट कंसीडर करेंगे, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो एल और एल अपॉन एन के बीच में पॉइंट क्या आएगा, एल अपॉन टू एन, ऐसे करके हमारे पास ये एंटी नोड की पोजीशन आ गई, ठीक है। तो हमारे पास एक जनरल फॉर्मूला आ गया सभी चीजों का, आ, मतलब कि nth normal mode of vibration में एन, इतने नंबर ऑफ नोड होंगे, ठीक है। पोजीशन ऑफ नोड का फॉर्मूला आ गया, पोजीशन ऑफ एंटी नोड का फॉर्मूला आ गया, और फ्रिक्वेंसी का हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्मूला आ गया, क्या आ गया, one point two L square और टी पॉइंट एम, ठीक है। इसको हम ये भी लिख सकते हैं law of length. Law of length के अकॉर्डिंग जो फ्रिक्वेंसी है वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, लेंथ के, ठीक है। लॉ ऑफ टेंशन, टेंशन के अकॉर्डिंग फ्रिक्वेंसी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, टेंशन के। लॉ ऑफ मास, मास के अकॉर्डिंग, लॉ ऑफ मास के अकॉर्डिंग जो फ्रिक्वेंसी है किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मास के। ओके स्टूडेंट्स, जो आज का अपना मेन कंसेप्ट है वो standing wave है, ठीक है। फर्स्ट लेक्चर में तो हमने standing wave डिस्कस किया था, standing wave के करेक्टरिस्टिक क्या है, standing wave क्या होती है, ठीक है, उसकी जनरल इक्वेशन को फाइंड किया था। आज हमने पूरी डेरिवेशन को सोल्व किया है, ठीक है। आपने सभी ने अच्छे अच्छे नोट्स बनाने हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ शेयर करनी है। Okay, thank you, have a nice day.